अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अदनान और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MPPT versus PWM solar charge controller के बारे में कि ये MPPT क्या होता है, PWM क्या होता है, आपको कौन सा सोलर चार्ज कंट्रोलर लेना चाहिए जो आपको ज़्यादा फ़ायदा देगा, किस सिचुएशन में कौन सा कंट्रोलर बेस्ट रहेगा। आप जब भी मार्केट जाते हैं कोई भी सोलर चार्ज कंट्रोलर लेने या कोई भी आपने solar inverter लेना हो तो वहाँ पर आपको एक चीज़ बहुत ज़्यादा सुनने को मिलती होगी कि जी ये जो solar inverter है इसके अंदर जो कंट्रोलर लगा है वो MPPT वाला है या वो PWM वाला है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि MPPT जो कंट्रोलर होता है वो किस तरह काम करता है और जो PWM controller होता है उसके काम करने का तरीकाकार क्या होता है। इसके अलावा यहाँ पर मेरे पास कुछ चार्ज कंट्रोलर पड़े भी हैं, इनके बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो चले दोस्तों, बिना देर के चलते हैं हम आज की इस वीडियो की जानिब। तो दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये MPPT और PWM क्या होता है। तो असल में ये जो सोलर चार्ज कंट्रोलर होता है इसकी टेक्नोलॉजी का ये नाम है। आप कोई भी सोलर चार्ज कंट्रोलर मार्केट से लेने जाएंगे या कोई भी आप solar inverter लेंगे, उसके अंदर जो कंट्रोलर लगा होता है उसकी टेक्नोलॉजी या तो MPPT होगी या वो PWM technology के ऊपर बेस्ड होगा। तो ये MPPT क्या होता है? MPPT का फुल फॉर्म होता है मैक्सिमम पावर पॉइंट ट्रैकिंग, ये इसका फुल नाम है। और जो इसके अंदर PWM technology वाला कंट्रोलर होता है, PWM का फुल फॉर्म है पल्स विथ मॉड्यूल। यहाँ पर मैं दोनों के जो स्पेलिंग है वो भी लिख दूंगा, वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो अब ये दोनों कंट्रोलर काम किस तरह करते हैं ये जान लेते हैं। इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि आपको उससे इस चीज़ की समझ आ जाएगी कि MPPT किस तरह काम करता है और PWM controller किस तरह काम करता है। अब मेरे पास यहाँ पर कुछ कंट्रोलर मौजूद हैं, ये सारे PWM वाले हैं। तो ये मार्केट से आसानी से मिल भी जाते हैं, सस्ते भी होते हैं और काफ़ी अरसे से ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं इन कंट्रोलर को। अगर आपके पास कोई इस तरह का कंट्रोलर मौजूद है, साथ में फ़र्ज़ करें आपने 150 वाट का एक पैनल लगाया है, तो अब मिसाल के तौर पर वो 150 वाट का पैनल लोड के ऊपर 18 वोल्ट दे रहा है और फ़र्ज़ करें कि वो जो 150 वाट का पैनल है वो आपको 7 एम्पेयर दे रहा है। ये हम फ़र्ज़ कर लेते हैं इस चीज़ को समझने के लिए कि ये PWM किस तरह काम करता है। और कंट्रोलर के अंदर आपने जो चार्जिंग की सेटिंग रखी है वो फ़र्ज़ करें आपने 14 वोल्ट उसके अंदर चार्जिंग की सेटिंग रखी है, उसके अंदर होगा कि आपकी बैटरी जो है वो 7 एम्पेयर बैटरी को जाएंगे और 14 वोल्ट से बैटरी चार्ज हो रही होगी। तो अब इस सूरत में आपका जो पैनल है वो तो दे रहा है 18 वोल्ट, आपकी बैटरी को जा रहे हैं 14 वोल्ट, तो जो ऊपर वाले 4 वोल्ट है वो ज़ाया हो जाएंगे, यानी कि वो किसी इस्तेमाल में नहीं आएंगे जब आपके पास कोई PWM solar charge controller होगा। यानी कि वो जो आपका 150 वाट का पैनल है वो सिर्फ देगा आपकी बैटरी को 14 वोल्ट और 7 एम्पेयर, जो कि तकरीबन 100 वाट बनते हैं। यानी कि 150 वाट का पैनल मैक्सिमम आपको जो आउटपुट देगा वो 100 वाट देगा।
अब दूसरी तरफ अगर वही आपके पास 150 वाट का पैनल है और आपके पास कंट्रोलर में PWM की बजाय कोई MPPT वाला कंट्रोलर मौजूद है, उस सूरत में क्या होता है कि आपने उसके अंदर भी सेम वही सेटिंग रखी है बैटरी की चार्जिंग की, यानी कि 14 वोल्ट के ऊपर आपने उसकी चार्जिंग सेट रखी है, तो आपकी बैटरी को जो वोल्टेज जाएंगे वो तो 14 ही जाएंगे, लेकिन जहां पर आपके पास PWM solar charge controller आपको बैटरी को 7 एम्पेयर से चार्ज कर रहा था, वहीं पर जो MPPT वाला होगा वो आपकी बैटरी को, ए, 7 की बजाय 8 या 9 एम्पेयर के ऊपर चार्ज करेगा, यानी कि आपके जो एम्पेयर होंगे उनको बूस्ट कर देगा। अब वो एम्पेयर कहाँ से आएंगे? वो एम्पेयर आएंगे जो आपके सोलर पैनल प्रोड्यूस कर रहा है, 18, अ, वोल्ट, अ, जो है वो दे रहा है, तो 14 वोल्ट तो बैटरी को जा रहे हैं, लेकिन जो ऊपर वाले 4 वोल्ट हैं उनको वो कन्वर्ट कर देगा MPPT controller उसको एम्पेयर के अंदर। उस सूरत में आपका जो वही 150 वाट का पैनल है वो आपको तकरीबन 120 से 130 वाट की आउटपुट देगा। यानी कि आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि जो MPPT की एफिशिएंसी होती है वो PWM controller से कितनी ज़्यादा होती है। अब इसके अंदर एक चीज़ ये भी नोट करने वाली है कि आपको क्या वाकई ही MPPT solar charge controller लेना चाहिए ताकि आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा मिले। तो इसमें मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा, अगर आपके पास सोलर सिस्टम है 1000 वाट से नीचे तक का, यानी कि आपने 2 पैनल लगाए हैं 150 वाट के, एक पैनल लगाया है, 4 पैनल लगाए हैं, या आपने 6 पैनल लगाए हैं 150 वाट के, यानी कि 1000 से 1000 वाट से नीचे आपका सोलर सिस्टम है, उसके अंदर आप MPPT solar charge controller ना लगाएं क्योंकि वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं और जितना आप उसके ऊपर, ए, उसकी इन्वेस्टमेंट करेंगे उतना आपको पे बैक नहीं मिलेगा। दूसरी सूरत में अगर आपके पास कोई बड़ा सिस्टम है आप लगाना चाहते हैं 1000 वाट से, यानी कि 1 किलो वाट से ऊपर का कोई आप सिस्टम लगाना चाहते हैं, आपने 1 किलो वाट का सिस्टम लगाना है, 2 किलो वाट का लगाना है, 3 किलो वाट का या इससे भी बड़ा सोलर सिस्टम लगाना है, उस सूरत में आप MPPT based solar charge controller या MPPT based inverter की तरफ जाएं, उसके अंदर आपको एफिशिएंसी ज़्यादा मिलेगी। तो ये था दोस्तों MPPT और PWM solar charge controller के अंदर फ़र्क और आपने किस सिनेरियो के अंदर, किस सिचुएशन के अंदर कौन सा कंट्रोलर जो है वो परचेज करना है, ये अभी मैंने आपको बता दिया है। ये मेरे पास जो कंट्रोलर है ये सारे PWM वाले हैं, इनके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, हर कंट्रोलर की अलग से वीडियो होगी, उसके अंदर मैं इनकी सेटिंग भी आपको बताऊंगा। इसके अलावा आपने इसके साथ कितने पैनल लगाने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये इसके अंदर एक 10 एम्पेयर का है, एक यहाँ पर 20 का है और एक यहाँ पर 50 एम्पेयर का है। तो उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद ही होगी, आपकी ये कन्फ्यूज़न दूर हुई होगी कि जो MPPT है वो क्या होता है, किस तरह काम करता है, जो PWM controller होते हैं वो क्या होते हैं, किस तरह काम करते हैं। तो अगर आपका अभी भी कोई सवाल है आपके जहन में इस MPPT और PWM के बारे में, तो नीचे comment के अंदर वो चीज़ आप पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर दें। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दोस्तों और दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।